नमस्कार साथियों, मैं विष्णुकांत उपाध्याय आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel B H वाले the Historika पर। साथियों, CUET PG entrance exam का जो डेट है वह नज़दीक आ रहा है और साथ ही तरह तरह के अपडेट जो हैं हमें देखने को मिल रहे हैं। तो आज की यह जो वीडियो है CUET PG 2024 में शामिल होने वाले बच्चों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि आप लोग हमेशा पूछते रहते हैं कि सर इस बार कितने बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया है, तो इसके बारे में हम बताएंगे। साथ ही एग्ज़ाम का मोड क्या होने वाला है उसको लेकर भी थोड़ा सा चर्चा करेंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि पीजी से संबंधित सारी जानकारी हमारे द्वारा आपको ऐसे ही दी जाती है। तो चलिए भाई देखते हैं कि आखिर क्या खबर निकल के सामने आ रही है। तो साथियों, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि नव भारत टाइम्स का एक आर्टिकल आया है और इसमें यह खबर छापी गई है कि CUET PG 2024 record registration tough होगा एग्ज़ाम, जानिए परीक्षा सिर्फ ऑनलाइन होगी या ऑफलाइन भी। तो देखिए आज का जो यह वीडियो है इसमें आप लोगों को पता चल जाएगा कि टोटल कितने बच्चों ने CUET PG 2024 के लिए फॉर्म अप्लाई किया है। तो देख सकते हैं कि यूनिवर्सिटी एडमिशन 2024, पीजी कोर्स एडमिशन 2024 के लिए एंट्रेंस Exam CUET PG 2024 मार्च में होने हैं, यानी कि 11 मार्च से जो है आपका एग्ज़ाम होना है और आपका एग्ज़ाम जो होता है वह ऑनलाइन मोड में ही होता है, ठीक है ना। लेकिन इस बार थोड़ा सा हाइब्रिड मोड की बात चल रही है। लेकिन आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि भारत के विभिन्न विश्वविद्यालयों में मास्टर डिग्री कोर्सेज में दाखिले के लिए प्रवेश परीक्षा CUET PG 2024 में जो कंपटीशन है वह थोड़ा टफ हो सकता है, क्योंकि इस बार CUET PG के लिए सबसे ज़्यादा जो है रजिस्ट्रेशन हुए हैं, यानी कि पिछले साल की तुलना में लगभग, जैसे कि आप लोग यहाँ देख सकते हैं कि पिछले साल 4.58 लाख जो थी संख्या थी किसकी, छात्रों की, यानी इस बार जो है यह संख्या बढ़ के चार लाख बासठ हज़ार जो है हो चुका है। सभी सब्जेक्ट की मैं बात कर रहा हूँ, सभी कोर्स की बात कर रहा हूँ, जो भी कोर्स कोर्स जो है CUET PG 2024 में शामिल है उन सभी के लिए टोटल चार लाख बासठ हज़ार आवेदन जो है वह किए गए हैं, ठीक है। आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि स्टूडेंट्स की संख्या को देखते हुए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी अपनी तैयारी करना शुरू कर दिया है और साथ ही एग्ज़ाम सेंटर वगैरह को लेकर जो ज़रूरी इंतज़ाम है वह किए जा रहे हैं। आपका एग्ज़ाम जो होगा वह कंप्यूटर बेस्ड ही होने वाला है, यानी कि यूजी का एग्ज़ाम जो है इस बार हाइब्रिड मोड में होगा, यानी ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों होगा। लेकिन पीजी में बच्चे कम हैं, इसकी वजह से पीजी का जो एग्ज़ाम होगा वह सिर्फ और सिर्फ क्या होगा भाई, ऑनलाइन ही होगा। इसके बाद यहाँ पर यहाँ पर जो है यूनिवर्सिटी वगैरह की संख्या बता दी गई है। शिफ्ट जो आपका एग्ज़ाम डेट और 2024 की शिफ्ट टाइमिंग है, आप लोगों को पता है कि टोटल थ्री शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम होना है 11 से 28 मार्च के बीच और 75 क्वेश्चन होंगे, आपके पास 105 मिनट का समय होगा, ठीक है ना।
और जो भी आपको डिटेल में जानकारी चाहिए होगी तो P G C U E T dot Samarth dot A C dot in पर जाकर आप लोग यहाँ पर सारी जानकारी जो है प्राप्त कर सकते हैं। अभी एग्ज़ाम डेट को लेकर यानी कि जो शेड्यूल है वह नहीं आया है कि किस डेट को किसका एग्ज़ाम होना है और एडमिट कार्ड वगैरह या फिर जो सीटी का पहले एडमिट कार्ड आता आता है वो सब अभी नहीं आया है। तो जल्द ही अब वो सब भी जारी होना शुरू होगा, तो आप लोग लगातार पोर्टल को अपने देखते रहिएगा। बाकी हम जो है ना, जैसे ही हमें कोई खबर मिलेगी तो हम आप लोगों तक पहुंचा देंगे। अगर यह जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के बीच शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।